माशाओला पेलिवी शरीव में आ गए और यह जाम मस्रीव बाहर का मंज़र है अब आगे का देखाती है इसमें बुम्बद बहुते हैं क्यों तैजीम भाई पार्किंग के लिए हैं माशाओला इधर का बड़ा फुप्सूरत मंज़र है चले क्या करें माशाओला तबारक बड़ा फुप्सूरत मंज़र है इस मस्जिद मुबारक का इंजामा मस्जिद है यहां की यह पीलिभीद शरीव की बुलंद दर्वाजा है बन हुआ आओ अंदर चलते हैं अंदर से देखते हैं कैसी बन हुई है माशाओला पारक नजारा तो बड़ा फुप्सूरत है माशाओला तबारक अला है अब ये जामा मस्यद आ गए है अब फूलत मजा रहा है माशा अल्ला ये पहली भी शरीफ की जो है यहां की जामा मस्यद है माशा अल्ला तबारक अल्ला बहुत ही पुरानी मस्यद है मासा अल्ला को अल्ला असलाम अल्ला यहां पर चक्ति लखने की जगा है इसके बाद में इंट्री होती है यहां से यह पाने को खावज बनोगा है माशा अल्ला यह माशा अल्ला यह पाने का खावज है दिल्दी की जाम मस्यद का लोग दिया गया है इसमें यह पीलिवीद शरीव की जाम मस्यद का नजारा है माशा अल्ला फर्स्ट वार आएं अंदर जाम मस्यद के अंदर की लिमीत में कहले तो आय थे बहार से ज्यारत करके गये थे सोचा कि आज वीडियो बनाओं एक आप लोगों को भी ज्यारत कराऊं अगर वीडियो अच्छी लगे कॉमेंट करें शैर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें यह बजु वाना ने कर लिए है होस्ट हावी हावी तैजीं भाई कहाते हैं आप माशाध्ला बहुत अच्छा लगा यह अच्छा लगा रहे है यह जामा मस्च्जी थे और बहुत ही पुरानी मस्च्जी थे यह हो पूर्णी जमाने की थे हैं मुझे ऐसा लग रहा है किसी बात्सान ने बन वा कि अगर हिस्टरी पढ़ोगी यहां की पैसे बेंदेगी फिर दो पैसे चलते हैं साहजी मिया के यहां पर चलते हैं वहां की धर गसलिए पर जयारत करते हैं और इन लोगों को भी जियारत कराते हैं इंशाओल्ला है परा खुरसुरत नजारा आए तो नहीं भाई लेटिस बगरा भी आते हैं इस मस्जद पर हाँ दो बार है आ सकते हैं लोग मस्जद है मस्जद अल्ला का घर है कोई भी आ सकता है और चलते हैं अब साहाजी मिया के हाँ दर्गा सरीफ जारत के लिए करते हैं